दोस्तों, हमारे दैनिक जीवन में अक्सर दो शब्दों का प्रयोग होता है, electrical और electronics. ये दोनों शब्द सुनने में इतने समान लगते हैं कि अक्सर हम इनमें फ़र्क नहीं कर पाते। यहाँ तक कि इनके फंक्शन और सोर्स भी समान होने की वजह से कई बार भ्रम की स्थिति पैदा हो जाती है। ये दोनों शब्द विद्युत से संबंधित हैं और दोनों का प्रयोग किसी न किसी उपकरण चलाने के लिए किया जाता है, अतः दोनों में अंतर को समझना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन हम आज इन्हीं दोनों शब्दों के अंतर को समझेंगे। लेकिन उससे पहले electrical और electronics कहते किसको हैं ये जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं electrical की। तो electrical विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत विभिन्न माध्यमों में विद्युत धारा के प्रवाह का और उस धारा के विभिन्न प्रभावों का अध्ययन किया जाता है। प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में विद्युत धारा को विभिन्न उपयोगी रूप में जैसे प्रकाश, ऊष्मागति, आवाज़ आदि में परिवर्तन करना electrical कहलाता है और इस तरह के उपकरण को electrical डिवाइस कहते हैं। अब बात करें electronics की, तो electronics विज्ञान की वह शाखा है जिसमें विभिन्न माध्यमों जैसे निर्वात, गैस धातु, सेमीकंडक्टर, नैनोपार्टिकल से होकर आवेश यानी इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह और उन पर आधारित तमाम उपायों का अध्ययन किया जाता है। यह प्रौद्योगिकी का वह क्षेत्र है जिसमें विभिन्न electronic युक्तियाँ जैसे प्रतिरोध conductor, electron tube, diode transistor, IC आदि के इस्तेमाल करके विद्युत परिपथ का निर्माण करने तथा उनके द्वारा विद्युत संकेतों को मैनिपुलेट करके तरह-तरह की युक्तियों का अध्ययन और उनमें सुधार तथा उनसे नई युक्तियों का निर्माण किया जाता है, electronics कहलाता है। अब बात करते हैं electrical और electronics में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों, विद्युत ऊर्जा के उत्पादन, उपयोग और प्रबंधन से संबंधित क्षेत्र और कार्यों को electrical की श्रेणी में रखा जाता है, जबकि electronics को इलेक्ट्रॉनों के निर्वात, गैस, चालक और अर्धचालक आदि माध्यमों में प्रवाह की वजह से बने उपयोगी डिवाइसों के अध्ययन से संबंधित विज्ञान है। Electrical बहुत कम आवृत्ति वाली विद्युत होती है, जैसे घरों में 50 हर्ट्ज की एसी सप्लाई, जबकि electronic उपकरणों में अपेक्षाकृत उच्च आवृत्ति के सर्किट लगे होते हैं। Electrical डिवाइस में प्रायः तांबा या एल्यूमिनियम आदि धातुओं का उपयोग किया जाता है, जबकि electronics में सिलिकॉन, जर्मेनियम आदि सेमीकंडक्टर का प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रिक सिस्टम में वोल्ट और विद्युत पावर ज़्यादा होता है, जबकि electronic सिस्टम में विद्युत शक्ति बहुत ही कम होती है, जैसे 10 मिलीवाट। इलेक्ट्रिक उपकरण प्रायः एसी विद्युत पर आधारित होते हैं, जबकि electronic उपकरण प्रायः डीसी विद्युत पर आधारित होते हैं। Electrical डिवाइस विद्युत धारा को ऊर्जा से किसी अन्य उपयोगी रूप में परिवर्तित कर देता है, जैसे प्रकाश, ऊष्मा, गति, आवाज़ आदि, जबकि electronic डिवाइस इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को नियंत्रित करके उसे किसी विशेष कार्य को करने के योग्य बनाता है।
Electrical इलेक्ट्रॉनों का किसी माध्यम में प्रवाह होता है तो electronics इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को नियंत्रित करने की तकनीक होती है। Electrical उपकरणों बड़े और ज़्यादा जगह घेरने वाले होते हैं, जबकि electronic उपकरण अपेक्षाकृत छोटे और कम जगह घेरने वाले होते हैं। Electrical उपकरण किसी प्रकार के डाटा का संचरण या मैनिपुलेट नहीं करते, जबकि electronic उपकरण डाटा मैनिपुलेट करते हैं। Electrical उपकरणों से जान माल को खतरा हो सकता है, जबकि इस मामले में electronic उपकरण बिल्कुल सुरक्षित होते हैं। Electrical का उपयोग यांत्रिक कार्यों के करने के लिए किया जाता है, जबकि electronics का प्रयोग सूचनाओं को डिकोड या कोड करने के लिए किया जाता है। Electrical उपकरण पंखा, हीटर, जनरेटर, ट्रांसफार्मर आदि होते हैं, जबकि electronic उपकरण ट्रांजिस्टर, डायोड आदि होते हैं। Electrical और electronic दोनों ही वास्तव में इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह पर ही आधारित हैं, किंतु उनकी मात्रा और परिमाण में काफ़ी अंतर होता है। कई ऐसे उपकरण होते हैं जिनमें electrical और electronic दोनों युक्तियों का प्रयोग किया जाता है।